तो बच्चों कैसे हैं जी आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हैं ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो हमने क्लास टेंथ ज्योमेट्री का प्रैक्टिस सेट 5.1 को स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोग ऑलरेडी दो क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके हैं और इस वीडियो में हम लोग बचे हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये है जी आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें आपको क्या करना है, देखो क्या लिखा है, find the point on the x axis which is equidistant from point A and B. यानी कि आपके पास दो पॉइंट्स है बच्चों, पॉइंट ए और बी। ठीक है, तो जैसे मैं आपको बना करके बताऊँगी ना, अच्छे से समझेगा। देखो पॉइंट ए कहाँ पे आएगा बच्चों, इसके कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस थ्री एंड फोर। तो माइनस थ्री सपोज करो इधर आ जाएगा, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों, माइनस थ्री, और एक्स एक्सिस पे निगेटिव नंबर्स इस साइड आते हैं ना, तो यहाँ पे माइनस थ्री आ जाएगा। ठीक है, और फिर क्या है फोर, यानी यहाँ पर आपका पॉइंट ए आएगा और पॉइंट बी के कोऑर्डिनेट्स क्या है, वन एंड माइनस फोर, तो वन एंड माइनस फोर लगभग लगभग यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट बी। ओके, तो यहाँ पे हमको पता क्या लगाना है, तो एक पॉइंट है एक्स एक्सिस के ऊपर जो इन दोनों से ना इक्वल डिस्टेंस पे है। ठीक है, हमें पता नहीं वो पॉइंट कहाँ पर है, लेकिन है जो इन दोनों से इक्वल डिस्टेंस पे है। जैसे सपोज करो कि वो पॉइंट ये है, ठीक है, हमने इसको सी मान लिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ से यहाँ तक जितना डिस्टेंस होगा ना उतना ही यहाँ से यहाँ तक भी होगा। ठीक है, तो अभी आपको इसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट का पता लगाना है। पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट बता दो, बस आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो इसके कोऑर्डिनेट को हम लोग कंसिडर करेंगे, क्या कंसिडर करेंगे, एक्स कंसिडर करेंगे। और क्या, देखो यहाँ पे हम लिखते हैं सॉल्यूशन, यहाँ पे हम लिखेंगे let the point on x axis be point C. ठीक है, जिसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे बच्चों, देखो एक्स कोऑर्डिनेट के बारे में हमको कुछ पता नहीं है, कहाँ पर आएगा हम नहीं जानते, तो एक्स कोऑर्डिनेट को हम लोग एक्स कंसिडर कर लेते हैं। और फिर जो वाई कोऑर्डिनेट है ना वो बच्चों क्या होगा पता है आपको, इसे कुछ भी कंसिडर मत करना क्योंकि हमें पता है ये तो जीरो ही होगा। क्यों ऐसा, अरे देखो ना एक्स एक्सिस के ऊपर कोई भी आप पॉइंट ले लो, अगर मैं आपसे उसके कोऑर्डिनेट पूछूँगी वाई कोऑर्डिनेट, तो आपका आंसर एक ही होगा, वो क्या, जीरो। अरे देखो यहाँ पे है फोर, मैं बोलूँ इसका कोऑर्डिनेट बताओ, क्या बोलोगे आप, फोर एंड जीरो, है ना, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट तो फोर है लेकिन वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो है ना, समझे। वैसे ही यहाँ पे थ्री है, मैं पूछती हूँ इसका कोऑर्डिनेट बताओ, बोलो क्या बोलोगे, थ्री एंड जीरो, है ना, आपने ऑलरेडी नाइन्थ स्टैंडर्ड में सब कुछ सीखा हुआ है। ठीक है, तो इसके कोऑर्डिनेट को हमने ये कंसिडर कर लिया है। अब देखो ऑलरेडी ए सी और बी सी ये दोनों क्या है बच्चों, इक्वल है ना, तो यहाँ पे अभी हम लिखेंगे कि आ, क्या लिखेंगे, ये तो हमने लिख दिया। ठीक है, अब यहाँ पे हम लिखेंगे A C Which is equal to क्या है बच्चों? बी सी ठीक है? ये ऑलरेडी इक्वल है, बस हमको ये जो पॉइंट सी है ना, इसके कोऑर्डिनेट का पता लगाना है ओके तो चलो इसको मिटा दिया जाए। अभी हम लोग डिस्टेंस का फॉर्मूला यूज करेंगे ना, distance from A to C and distance from B to C, ठीक है? चलो अभी डिस्टेंस फॉर्मूला आप लोग को याद है बच्चों? याद है कि नहीं? अच्छे से याद है ना? तो यहाँ पर देखो फॉर्मूले में क्या आता है, सबसे पहले x two minus x one का स्क्वायर, फिर प्लस, और फिर यहाँ पे क्या आता है y two minus y one का स्क्वायर, बराबर। अब देखो बी सी, तो यहाँ पे भी हम लोग वही वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो कौन सा फॉर्मूला, देखो x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, बराबर। अब क्या होगा, तो वैल्यूज पुट करना पड़ेगा, तो एकदम ध्यान से करना। इधर मैंने क्या लिखा है, ए और सी, तो आप किसको किसको देखोगे, ए और सी को देखोगे, ठीक है। ए और सी को देखना, इसको ना देखो, नहीं तो गल, गलती हो जाएगी, ठीक है। तो गलती नहीं करना हमको। तो देखो क्या लिखेंगे हम, सबसे पहले क्या आएगा बच्चों, एक्स टू। तो बोलो आपको अलग से लिख करके बताऊं क्या, देखो बच्चों जब भी हम इसकी बात करेंगे ना, तो पॉइंट ए लेंगे और सी लेंगे। पॉइंट ए के coordinate minus three and four और पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट्स क्या है, एक्स एंड जीरो, बराबर। तो यहाँ पे देखो ये जो है ना बच्चों, ये आपका एक्स वन हो जाएगा, ये आपका वाई वन होगा, ये क्या होगा, एक्स टू होगा। देखो ये आपका एक्स टू होगा और ये आपका क्या होगा बच्चों, वाई टू होगा। समझ में आ रहा है? तो इधर देखो फॉर्मूले में क्या है, एक्स टू, एक्स टू मतलब क्या, एक्स। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, एक्स माइनस और एक्स वन क्या है बच्चों, तो देखो माइनस थ्री, तो यहाँ पर मैंने माइनस थ्री लिख दिया, ठीक है। अब क्या कर देंगे, जी हाँ, इसका स्क्वायर कर देंगे, फिर इधर प्लस का साइन, उसके बाद वाई टू क्या है बच्चों, देखो इधर जीरो माइनस वाई वन क्या है फोर, तो यहाँ पे लिख देंगे फोर और फिर इसका स्क्वायर कर दिया। अभी सेम तरीके से आपको क्या करना है बच्चों, यहाँ पे भी करना है, ठीक है। तो जब भी हम इसकी बात करेंगे ना, तो बोलो हमें कौन कौन से पॉइंट्स देखने हैं, जी हाँ बी और सी को देखना है, है ना। यहाँ पे हमने ए और सी को देखा था, अभी बी और सी को देखो ऊपर नीचे। अभी इस कंडीशन में क्या होगा बच्चों, देखो ये आपका एक्स वन, ये आपका वाई वन, ये एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो देखो फॉर्मूले में क्या है, एक्स टू, एक्स टू बोलो क्या है, एक्स माइनस एक्स वन क्या है बच्चों, वन लिख दिया, इसका स्क्वायर कर देंगे। फिर वाई टू क्या है, जीरो, और वाई वन क्या है बच्चों, माइनस फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर लिख दिया और फिर उसके बाद यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब आपको इसे सिंप्लीफाई करना है, तो क्या होगा, देखो यहाँ पे x माइनस माइनस मिला करके प्लस थ्री और इसका स्क्वायर कर देंगे। फिर जीरो माइनस फोर करने पे क्या आता है बच्चों, माइनस फोर ही आता है, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस फोर का square which is equal to, यहाँ पे क्या होगा, तो x minus one, x minus one है ना, ओके, तो कोई नहीं, इसको आप ऐसे ही रहने दो, एक्स माइनस वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या होगा, जीरो माइनस माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस, और यहाँ पे फोर है ना, यानी क्या आ जाएगा, प्लस फोर आ जाएगा। सीधे सीधे हम लोग प्लस फोर का स्क्वायर लिख देते हैं।
ठीक है, इतनी बात आप लोगों को समझ में आ रही है कि नहीं, बताइए जल्दी से। अब क्या करेंगे पता है बच्चों आपको, ये जो है ना, ये जो रूट दिखाई दे रहा है ना, इसे हम हटाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये रूट यहाँ से कैसे हटेगा, हम लोग एक काम करते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स कर देते हैं, दोनों साइड्स का स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, क्योंकि स्क्वायर करने पे ये रूट हटेगा ना। जैसे आपको थोड़ा समझाती हूँ, देखो जैसे यहाँ पे है रूट के अंदर एक्स, अब मुझे ये रूट हटाना है, मैं क्या करूँगी, इसका स्क्वायर कर दूंगी तो क्या होगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल, है ना। तो यहाँ पे भी कुछ वैसा ही होगा, देखो यहाँ पे हम लिखेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो जब इसका स्क्वायर करेंगे तो बच्चों ये जो रूट है ना, ये यहाँ से हट जाएगा। तो डायरेक्टली मैं कर दूँ या फिर चलो आपको पूरा ही करके बताती हूँ, ठीक है। इसका स्क्वायर कर रहे हैं, यहाँ पे देखो x प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का स्क्वायर करने पे क्या आता है बच्चों, सिक्सटीन आता है, बराबर। फिर इधर विच इज इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो x माइनस वन का स्क्वायर फिर प्लस फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। और इसका हमें क्या करना है, स्क्वायर करना है। अब क्या होगा, स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, यहाँ पे भी स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, ठीक है। तो अब क्या होगा, चलिए ना बताती हूँ, रुकिए रुकिए, बहुत बड़ा आपको सॉल्यूशन दिख रहा है क्या, लेकिन है कुछ भी नहीं, एक बार आपने कंसेप्ट समझ लिया ना बस आसान लगेगा। X plus three the whole square, यहाँ पे क्या है, x plus three the whole square plus sixteen which is equal to, देखो इधर क्या है, x minus one the whole square plus sixteen, ठीक है। अब क्या होगा बच्चों, ये सिक्सटीन से सिक्सटीन को कैंसिल कर दिया जाए, यस कर सकते हैं ना, ये लो इसको इससे हमने कैंसिल कर दिया। क्यों कैंसिल किया, अरे देखो सिक्सटीन को इधर लेते तो ये माइनस में आता है, सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन जीरो, इससे अच्छा हमने उसको पहले ही कैंसिल कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर ना a plus b the whole square का फॉर्मूला यूज करेंगे। आपको याद है ना, a plus b the whole square, a minus b the whole square, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस वाला, यहाँ पे माइनस वाला फॉर्मूला यूज होगा। तो चलो फिर देखते हैं, याद है फॉर्मूला या फिर लिख करके बताओ, चलो बता ही देती हूँ। देखो जी ये होता है प्लस वाला फॉर्मूला और माइनस में क्या करने का, इधर माइनस का साइन आता है, ठीक है। तो सबसे पहले ये आपका ए है, ये आपका बी है, तो क्या हो जाएगा, ए का square plus two a b, यानी कि टू ए मतलब एक्स और बी यानी क्या बच्चों थ्री, ठीक है। फिर क्या आता है बी का स्क्वायर, तो बी बोलो क्या है थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे हम लोग माइनस वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, तो माइनस में क्या होता है, इधर माइनस का साइन लगाने का, ठीक है। तो बोलो इधर क्या आएगा, x square minus two a b, तो टू ए मतलब एक्स और बी यानी क्या वन, फिर क्या आएगा प्लस बी का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा, देखो इधर x square plus two x into three करेंगे तो टू थ्री सा सिक्स एक्स और थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, यहाँ पे एक्स स्क्वायर फिर टू एक्स वन ज़ा क्या होगा बच्चों, वही होगा टू एक्स ही होगा, प्लस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, ठीक है।
अब क्या करना चाहिए हमको, देखिए यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, आप उसको सीधे सीधे कैंसिल कर दो। तो ये देखो बच्चों एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर दोनों का साइन सेम है, यानी हम इन दोनों को कैंसिल कर सकते हैं। अरे क्यों कैंसिल कर दिया, क्योंकि देखो ना वही लॉजिक है, इसको इधर लोगे तो माइनस में होगा, प्लस माइनस तो कैंसिल ही होते हैं, इससे अच्छा पहले ही कर दो, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक्स एक्स को एक साथ लेते हैं और जो ऐसे कांस्टेंट नंबर है उनको एक साथ। तो ये जो माइनस टू एक्स है ना, इसको बुला लो इधर, चलो जी तुम इधर आओ, तो ये इधर आ गया, नाइन तुम उधर जाओ, तो क्या हो जाएगा वन माइनस नाइन, प्लस है ना, उधर जाने के बाद माइनस में हो गया, ठीक है। अब देखो six x plus two x कितना होता है, yes very good, eight x होता है। फिर इधर वन माइनस नाइन करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, माइनस एट आएगा। अब क्या किया जाए, ये जो प्लस एट दिख रहा है ना, इसको उस साइड ले लो, तो ये इधर मल्टीप्लाई में उधर जाने के बाद यस डिवाइड में हो जाएगा, यानी x which is equal to minus eight upon eight, cancel कर दो, बोलो क्या आया, माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे therefore x which is equal to minus one, यानी वो जो आपका पॉइंट सी है ना बच्चों, वो कहाँ पर आएगा, तो माइनस ये बताऊँ आपको बना करके, जैसे वो ना यहाँ पर आएगा, माइनस वन इधर आता है ना तो इधर आएगा, ठीक है। तो अभी लास्ट में आंसर कैसे लिखेंगे, हमें उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट का पता लगाना था ना, तो हमने लगा लिया, यानी x का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं therefore the coordinate of the coordinates of point on the x axis which is equidistant from from point A and B. A and B are, इसके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे बच्चों पॉइंट सी के, जीरो, जीरो नहीं, माइनस वन एंड जीरो है ना, माइनस वन एंड जीरो। देख लो खत्म हो गया आपका क्वेश्चन, है ना, बस इतना ही था। यहाँ पे लिख सकते हो आप सी, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? देखो एक बार बना करके बताती हूँ। देखो बच्चों इधर आपका पॉइंट ए है और इधर आपका पॉइंट बी है, ठीक है। तो वो वाला जो पॉइंट है ना वो कहाँ पर आएगा, तो वो यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो ये वाला जो पॉइंट है ना वो ए से लेकर के सी, ठीक है, इतना, ये जितना होगा उतना ही ये भी होगा, यानी बी से लेकर के सी तक होगा, ठीक है। तो चलिए आप इसको कॉपी कर लीजिए और उसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं।
यहाँ पर देखिएगा बच्चों, ये है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें आपको क्या करना है, तो वेरीफाई करना है। क्या वेरीफाई करना है कि ये जो तीनों पॉइंट्स दिए गए ना, ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस है, ऐसा हमको वेरीफाई करना है, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल आप लोग जानते ही हो, देखो ऐसे होता है ना आपका राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। और वर्टाइसेस मतलब क्या, देखो जैसे कि ये आपका पॉइंट पी एक वर्टेक्स है, फिर ये क्यू आपका वर्टेक्स है और ये आर क्या है बच्चों, ये भी वर्टेक्स है। सभी को एक साथ बोलना रहेगा तो मैं क्या बोलूँगी, वर्टाइसेस बोलूँगी, ठीक है। तो हमें ये वेरीफाई करना है कि ये जो तीनों पॉइंट्स है ना, ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस है, ऐसा आपको वेरीफाई करना है, ठीक है। तो कैसे होगा, देखो आप लोगों ने इसकी प्रॉपर्टी ऑलरेडी पढ़ी हुई है राइट एंगल ट्रायंगल की। क्या होता है बच्चों राइट एंगल ट्रायंगल में, जो आपका हाइपोटेनियस होता है ना, इसका स्क्वायर किसके इक्वल होता है, तो बचे हुए दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। जैसे कि यहाँ पे ये जो आपका पी आर है ना बच्चों, इसका स्क्वायर किसके इक्वल होगा, पी क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू आर के क्यू आर के स्क्वायर के इक्वल होगा, ठीक है। मतलब this side which is equal to this side होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो अगर ऐसा हुआ तभी हम बोलेंगे कि हाँ ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, मतलब पी आर का स्क्वायर इसके इक्वल नहीं आया, ठीक है, इन दोनों के स्क्वायर के सम के इक्वल नहीं आया, तो फिर हम क्या बोलेंगे कि ये तीनों जो पॉइंट्स हैं वो इसके वर्टाइसेस नहीं है, ठीक है। तो चलिए फिर इसको सॉल्व किया जाए। और सुनो एक और बात बता दो, ये तो मैंने ऐसे ही लिया, आप ये मत समझना कि पी इधर आएगा, क्यू इधर, आर इधर आएगा, कैसे भी हो सकता है, बस मैंने आपको समझाने के लिए इधर ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। अभी जब हम ये सॉल्व करेंगे ना तब हमको पता लगेगा कि कौन सा वाला पॉइंट किधर आएगा, ठीक है। वैसे आपको डायग्राम नहीं बनाना है, आपको सीधे सीधे सॉल्व करना है क्वेश्चन को, ठीक है। चलो यहाँ पे हम लिखते हैं सॉल्यूशन। ये तीनों पॉइंट्स को लिख लिया जाए। पॉइंट पी कोऑर्डिनेट क्या है, minus two and two, and point Q इसके कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों, two comma two, and R इसके कोऑर्डिनेट है टू एंड सेवन, ठीक है। तो एक्चुअल में हम यहाँ पे करेंगे क्या बच्चों, ये जो है ना देखो जैसे P और Q के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, फिर QR के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे और PR के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है। तो जो सबसे बड़ा वाला साइड रहेगा ना बच्चों, उसका स्क्वायर जो दोनों छोटे वाले साइड्स रहेंगे, ठीक है, उनके स्क्वायर के सम के अगर इक्वल आया तो फिर हम बोलेंगे कि ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। तो फर्स्ट ऑफ ऑल P और Q के बीच का हम लोग डिस्टेंस निकाल लेते हैं। तो फॉर्मूला आप लोग को याद है ना बच्चों, भूले तो नहीं? बोलो क्या आता है, x two minus x one, फिर इसका स्क्वायर कर देंगे, उसके बाद फिर इधर प्लस का साइन आता है और फिर इधर क्या आता है बच्चों, y two minus y one, ठीक है। और इसका क्या करना है हमको, स्क्वायर करना है, ठीक है। देखो कई बार हम स्क्वायर करना भूल जाते हैं, तो भूलिएगा नहीं, स्क्वायर तो आपको करना है, ये तो पक्की बात है, ठीक है। अब देखो कौन से दो पॉइंट्स के बीच का हम डिस्टेंस निकाल रहे हैं, P और Q, तो किसको देखेंगे, इन दोनों पॉइंट्स को देखेंगे, इसको ना देखना, ठीक है। तो देखो ये आपका x1 होगा, ये आपका y1, ये x2 y2, ठीक है। तो बोलो अभी इधर क्या आएगा बच्चों, x2 के प्लेस पर हम क्या लिखेंगे, यस देखो 2 लिखेंगे, तो यहाँ पे लिख दिया 2 माइनस एक्स वन क्या है बच्चों, माइनस टू, यहाँ पे लिख दिया माइनस टू, और फिर यहाँ पर इसका स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस। अब देखो y2 कितना है बच्चों, y2 यहाँ पे टू है और y1 क्या है टू, और इसका स्क्वायर कर दिया। तो अब क्या होगा, देखो यहाँ पर two minus minus plus two और इसका square plus two minus two करेंगे तो ज़ीरो और इसका स्क्वायर। फिर उसके बाद देखो टू प्लस टू कितना होता है बच्चों, फोर, तो यहाँ पे हो जाएगा फोर का स्क्वायर और ज़ीरो का स्क्वायर क्या होता है बोलो जल्दी से, यस ज़ीरो होता है, तो यहाँ पे लिख दिया ज़ीरो। अब क्या आएगा, फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन, यानी रूट के अंदर क्या आ गया बच्चों, सिक्सटीन, सही है ना। अब इसको बाहर निकालो रूट के, बोलो क्या आएगा, फोर आएगा, यानी देखो P और Q के बीच का डिस्टेंस कितना आ गया बच्चों, फोर यूनिट्स, ठीक है, समझा आपको कैसे किया। अब उसी प्रकार से हम लोग Q और R के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, ओके। चलो इसको मैं मिटा देती हूँ क्योंकि आपको डायग्राम बनाना नहीं है, बस आपको समझाने के लिए था ये। चलो इधर करते हैं Q और R। फॉर्मूला लिखने की ज़रूरत नहीं है, अभी आप डायरेक्टली वैल्यूज पुट कर सकते हो, ठीक है। तो देखो अभी इसको ना देखना, इन दोनों को देखना। बोलो यहाँ पे x2 क्या होगा, टू होगा, यहाँ पे हम लिख देंगे टू माइनस एक्स वन क्या होगा बच्चों, वो भी टू हो जाएगा, फिर प्लस यहाँ पे देखो y, वाई टू क्या होगा, सेवन, एंड वाई वन क्या होगा बच्चों, टू होगा, यहाँ पे लिख देते हैं टू। फिर दो में से दो गया तो ज़ीरो का स्क्वायर है ना, यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। फिर सात में से दो गया तो पाँच, यहाँ पे आ जाएगा फाइव का स्क्वायर, ठीक है। अब उसके बाद ज़ीरो का स्क्वायर करेंगे तो ज़ीरो आता है और फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव है ना, यानी कि रूट के अंदर क्या आ गया बच्चों, ट्वेंटी फाइव। अब इसको रूट के बाहर निकालो, बोलो क्या आएगा, फाइव आएगा, तो यहाँ पे हम लिखते हैं therefore Q R which is equal to five units, ठीक है। अब यहाँ पर हम कौन से दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, देखो हमने पी क्यू निकाल लिया, क्यू आर निकाल लिया, बचा क्या है, क्या बचा है, पी आर बचा है ना, पी आर के अभी बीच का डिस्टेंस निकालते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं पी आर। चलो अब किस पॉइंट को नहीं देखना है, तो बीच वाले को मत देखना, बस इन दोनों को देखो, ठीक है। तो इसमें आपका एक्स टू क्या हो जाएगा बच्चों, टू होगा, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू माइनस एक्स वन क्या होगा, माइनस टू, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस टू और फिर इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस। अब क्या होगा, अब उसके बाद इधर और देखो वाई टू क्या है, सेवन माइनस वाई वन क्या है बच्चों, टू, ठीक है। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा देखो टू प्लस माइनस माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस है ना, प्लस होगा कि नहीं, माइनस माइनस प्लस ही होगा ना। फिर इसका स्क्वायर हो जाएगा और सेवन में से दो जाएगा तो फाइव का स्क्वायर, फिर दो और दो कितना होता है, जी हाँ चार होता है, बराबर।
फिर पाँच का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव। अब क्या होगा, फोर का स्क्वायर करो सिक्सटीन और इधर ट्वेंटी फाइव, दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा बच्चों, पाँच छः ग्यारह, दो एक तीन एक चार, क्या आ गया फोर्टी वन, ठीक है। अभी फोर्टी वन को आप रूट के बाहर नहीं निकाल सकते, वो रूट में ही रहेगा। यानी पी आर का डिस्टेंस कितना आया बच्चों, फोर्टी वन, ठीक है, रूट के अंदर फोर्टी वन, बराबर। अब बताओ ये तीनों जो डिस्टेंसेस हमने निकाले हैं इसमें से सबसे बड़ा कौन सा है? तो सबसे बड़ा कैसे आप पता लगाओगे, इधर तो फाइव है, इधर फोर है, है ना, और इधर क्या है, रूट के अंदर है। तो हम लोग क्या करेंगे, सारे नंबर्स को रूट के अंदर ही देखते हैं। जैसे यहाँ पे ये फोर कहाँ से आया, यहाँ से आया, तो यहाँ पे देखो क्या है बच्चों, रूट के अंदर सिक्सटीन, बराबर। फिर इधर क्या है, रूट फोर्टी वन, और ये कहाँ से आया, यहाँ से आया रूट ट्वेंटी फाइव। तो बताओ इन तीनों में से कौन सा वाला नंबर सबसे बड़ा है, ये बड़ा है, ये बड़ा है, या फिर ये बड़ा है? यस, ये बड़ा है, है ना। यानी पी आर का स्क्वायर करके, मतलब पी आर का जब हम स्क्वायर करेंगे ना तो ये किसके इक्वल होना चाहिए, तो इसके और इसके स्क्वायर के सम के इक्वल होना चाहिए। अगर ऐसा हुआ तभी हम बोलेंगे कि the given points are vertices of right angle triangle, ठीक है। तो चलो अभी यहाँ पे हम लिखते हैं नाउ ये दोनों पॉइंट्स, ये दोनों डिस्टेंसेस हम लेंगे, एक तो ये वाला, दूसरा ये वाला, क्योंकि ये दोनों छोटे वाले डिस्टेंस है ना, बाकी ये तो सबसे बड़ा है, ठीक है, तो इसको क्या रहने दो। चलो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बच्चों, पी क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर, बराबर क्यू आर का स्क्वायर। चलो अभी वैल्यूज रखते हैं। पी क्यू कितना है बच्चों, देखो यहाँ पे फोर है ना, तो हम लिखेंगे फोर का स्क्वायर प्लस क्यू आर कितना है फाइव, तो फाइव का स्क्वायर, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आता है, फाइव का स्क्वायर बोलो क्या आता है बच्चों ट्वेंटी फाइव, इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा फोर्टी वन आएगा। अरे ये देखो फोर्टी वन बराबर। अच्छा अगर मैं इसका स्क्वायर करती, पी आर का स्क्वायर करूँ तो कितना आएगा, देखो यहाँ पे आपको बताई देती हूँ, अगर मैंने पी आर का स्क्वायर किया तो मुझे इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, है ना, तो स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, यानी पी आर स्क्वायर कितना आ जाएगा बच्चों, देखो यहाँ पे पी आर का स्क्वायर क्या आ जाएगा फोर्टी वन, बराबर, पी आर स्क्वायर कितना आ जाएगा फोर्टी वन। तो देखो ये किसके इक्वल आया, पी आर के स्क्वायर के, यहाँ पे मैं लिखती हूँ which is equal to P R का स्क्वायर। तो ध्यान से देखना बच्चों, थोड़ा इधर लिखती हूँ, रुको एक सेकेंड, हाँ इधर इधर यहाँ पे लिखते हैं पी आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये किसके इक्वल आया, P Q square plus Q R का स्क्वायर, है ना, ये आ गए इक्वल, यानी कि the given points are vertices of right angle triangle, मतलब ये जो पॉइंट्स दिए गए हैं ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टाइसेस हैं, ठीक है। समझ में आया ना ये आपको कैसे हुआ, ठीक है। इधर लिख दीजिए कि therefore the given points are Vertices of right angle triangle. समझ में आया क्या बच्चों आप लोगों को? देख सकते हो Question number 4 हमने कंप्लीट कर लिया। Question number 5 देखिएगा बच्चों, इसमें हमको क्या करना है, तो इसमें हमको शो करना है। क्या शो करना है कि ये जो चारों पॉइंट्स है ना, ये पैरेललोग्राम के वर्टाइसेस हैं, ऐसा हमको प्रूव करना है, ठीक है। अच्छा, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी क्या होती है बच्चों? अपोजिट साइड्स क्या होते हैं? कॉन्ग्रुएंट होते हैं, है ना। जैसे ये आपका पैरेललोग्राम है, ठीक है, तो पैरेललोग्राम में जो अपोजिट साइड्स होते हैं ना वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं। जैसे कि ये वाला साइड इसके कॉन्ग्रुएंट होगा और ये वाला साइड इसके होगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे ऐसा आया, मतलब देखो जैसे यहाँ पे कितने साइड्स होंगे आपको बताती हूँ। पैरेललोग्राम में चार साइड्स होते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पर ये चार साइड में से दो दो साइड, जैसे कि यहाँ पे समझ लो ये वाला साइड को नाम पहले लिखते तभी आपको समझेगा, पी क्यू आर एस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पी क्यू और एस आर कॉन्ग्रुएंट आ जाएंगे, इसके अलावा पी एस और क्यू आर, अगर ये चारों इस प्रकार से आ जाएंगे तब हम बोल सकते हैं कि हाँ ये जो, अ, यहाँ पे पॉइंट दिए गए हैं ये पैरेललोग्राम के वर्टाइसेस हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, अभी ये जो पॉइंट्स हैं इनको हम लोग लिख लेते हैं। The given points are, the given points कौन कौन से पॉइंट्स हैं बच्चों लिख, अ, लिख लीजिएगा यहाँ पर। देखो पहला तो P है जिसके कोऑर्डिनेट्स है टू एंड माइनस टू, फिर दूसरा आपका पॉइंट है Q जिसके कोऑर्डिनेट्स है सेवन एंड थ्री, एंड तीसरा पॉइंट है R जिसके कोऑर्डिनेट्स है इलेवन एंड माइनस वन। फिर यहाँ पे आपका पॉइंट S है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं सिक्स एंड माइनस सिक्स, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे बच्चों पता है आपको, देखो पी क्यू के बीच का डिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे, इसके अलावा क्यू आर और फिर जाके आर एस, बराबर। तो ये तीन पॉइंट्स हुए ना। अभी कौन सा पी एस के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, ध्यान से देखो, इधर इधर आप देखो तब आपको समझेगा, ठीक है, इधर ना देखो। हम लोग पी क्यू के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, फिर एस आर के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, फिर पी एस और उसके बाद क्यू आर के बीच का हम लोग डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है। पी आर का मत निकालना क्योंकि अगर पी आर का निकालोगे तब तो ये डायगोनल हो जाएगा, डायगोनल हमको नहीं लेना, खाली बस हमको साइड्स लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे first of all P Q के बीच का डिस्टेंस निकालते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं बाय डिस्टेंस फॉर्मूला, है ना। डिस्टेंस फॉर्मूला तो हमको एकदम अच्छे से याद हो चुका है अब तो, है ना। चलिए तो P और Q directly अभी करते हैं बच्चों, क्योंकि बार बार फॉर्मूला नहीं लिखेंगे। अभी आपको बस इन दोनों पॉइंट्स को देखना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपका एक्स टू क्या हो जाएगा, सेवन, और एक्स वन क्या होगा बच्चों, टू, तो सेवन माइनस टू का स्क्वायर कर दिया प्लस, फिर वाई टू क्या होगा बच्चों, थ्री होगा, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं थ्री माइनस वाई वन क्या होगा, माइनस टू, और फिर इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं हम लोग। देखो सेवन माइनस टू करेंगे तो फाइव का स्क्वायर, और फिर यहाँ पे देखो three minus minus plus two और इसका स्क्वायर, ओके। चलो अब मैं इसको मिटा देती हूँ, ये बस आपको समझने के लिए था, बनाना बिल्कुल भी नहीं है। देखो अभी क्या आएगा, फाइव का स्क्वायर कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे देखो तीन दो कितना होता है बच्चों, पाँच होता है, यहाँ पे पाँच का स्क्वायर, ठीक है। तो फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है ना, तो यहाँ पे आएगा twenty five plus twenty five, तो twenty five plus twenty five कितना आ जाएगा, फिफ्टी, यानी यहाँ पे आएगा रूट के अंदर फिफ्टी। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करो, फिफ्टी के आप ना स्क्वायर रूट निकालो फिफ्टी का, तो फिफ्टी को हम लोग और छोटा कर सकते हैं क्या, आपको क्या लगता है? यस एवरीवन कर सकते हैं। कैसे, देखो आपको बताती हूँ। क्या हो सकता है ना, रुको यहाँ से मैं थोड़ा मिटा करके करती हूँ। यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, देखो ये फाइव का स्क्वायर क्या होता है, ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे डायरेक्टली ट्वेंटी फाइव लिखते हैं, फिर इधर फिफ्टी लिख देते हैं। अब ये जो फिफ्टी है ना, इसको हम लोग ऐसे तो लिख सकते हैं, कैसे, ट्वेंटी फाइव इंटू टू, सही है ना। अब ट्वेंटी फाइव को रूट के बाहर निकाल दो, फाइव आएगा, तो यहाँ पे आप लिख दो सीधे सीधे फाइव रूट टू, मतलब P से Q तक का डिस्टेंस कितना आया बच्चों, फाइव रूट टू, ठीक है, समझ में आया ना आपको। अब उसके बाद हम लोग Q और R के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, तो यहाँ पे लिखते हैं क्यू आर, ठीक है। एक काम करो आप ना पैरेललोग्राम इधर बना ही लो, तभी आप कंफ्यूजन नहीं होगा आपको। पी क्यू आर एस, ठीक है। तो हमने पी क्यू तो निकाल लिया, अभी क्यू आर की बारी है। तो अब कौन से दो पॉइंट्स को देखना है बच्चों, इन दोनों को, इसको ना देखना, ठीक है, और इसको भी ना देखना। बोलो यहाँ पे एक्स टू क्या है, इलेवन माइनस एक्स वन क्या है बच्चों, सेवन, इसका स्क्वायर कर दिया प्लस, फिर यहाँ पर वाई टू क्या है बच्चों, माइनस वन, तो यहाँ पे मैंने लिखा minus one minus Y one क्या है बच्चों, थ्री, तो यहाँ पे लिख दिया स्क्वायर, ठीक है। अब देखिएगा बच्चों यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, इलेवन माइनस सेवन कितना आता है, फोर आता है ना, क्योंकि देखो अगर मैं सात में चार जोड़ूंगी तब जाके इलेवन आएगा, सही है। यहाँ पे आएगा फोर का स्क्वायर, ठीक है, फिर minus one minus three minus four, है ना, माइनस फोर का स्क्वायर कर दिया। फिर उसके बाद ध्यान से देखते जाइए आप लोग, फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन, और प्लस माइनस क्या होता है बच्चों, माइनस, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, गड़बड़ कर दी ना, रुको रुको एक सेकेंड, इधर आएगा सिक्सटीन प्लस माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो प्लस सिक्सटीन है ना। तो फिर यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, सोलह सोलह कितना, बत्तीस है ना। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करो, है ना, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके बताओ कैसे होगा ये। तो ये जो थर्टी टू है ना, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं सिक्सटीन इंटू टू। अब सिक्सटीन को रूट के बाहर निकाल दो बच्चों जल्दी से, बताना तो क्या आता है, यस फोर आता है, यहाँ पे आ जाएगा फोर रूट टू, ठीक है, समझ में आया आपको। तो देखो हमने क्यू आर के बीच का भी डिस्टेंस फाइंड आउट कर लिया, पी क्यू निकाला, क्यू आर निकाला, अभी एस आर की बारी है। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं R S, directly formula use करेंगे। तो देखो अभी इन दोनों पॉइंट्स को देखना, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो x है ना, एक्स टू क्या हो जाएगा बच्चों, सिक्स, और एक्स वन क्या होगा, इलेवन, फिर प्लस यहाँ पे आपका वाई टू क्या होगा, ध्यान से देखो अभी समझेगा, वाई टू आपका माइनस सिक्स हो जाएगा माइनस, और वाई वन क्या होगा माइनस वन, और फिर इसका स्क्वायर कर दिया मैंने। अब उसके बाद यहाँ पर छः में से ग्यारह को माइनस करेंगे तो बच्चों कितना आएगा, माइनस फाइव आएगा, सही है ना। यहाँ पे माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या होगा माइनस सिक्स, और माइनस माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस वन का square, and after that minus five का स्क्वायर कर दो प्लस ट्वेंटी फाइव, आप लोग तो जानते ही हैं, plus minus six plus one, बोलो कितना आएगा, माइनस फाइव आएगा, है ना। और माइनस फाइव का स्क्वायर करेंगे तो प्लस ट्वेंटी फाइव, तो डायरेक्टली इधर प्लस ट्वेंटी फाइव लिख दो। अब उसके बाद twenty five plus twenty five fifty, fifty को हम कैसे लिख सकते हैं बच्चों, ट्वेंटी फाइव इंटू टू। अब ट्वेंटी फाइव को रूट के बाहर निकाल दो तो क्या आएगा, फाइव रूट टू। यहाँ पे आप सीधे सीधे लिख दीजिए फाइव रूट टू, फाइव और रूट टू, समझे। तो हमने यहाँ पे एस आर के बीच का भी डिस्टेंस निकाल लिया। अब बचा क्या है बच्चों, पी एस, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं P S which is equal to, चलो अब किसको किसको देखोगे, तो ये बीच वाले दोनों पॉइंट्स को मत देखना, इन दोनों को नहीं देखना, बस इन दोनों को देखना है, ठीक है। तो बोलो यहाँ पे आपका एक्स टू क्या हो जाएगा बच्चों, सिक्स, और एक्स वन क्या होगा, टू, तो सिक्स माइनस टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे आपका वाई वन, वाई टू क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स, और वाई वन क्या होगा बच्चों, माइनस टू, है ना। और फिर इसका स्क्वायर करना है। चलो अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं जल्दी से। छः में से दो गया तो कितना आता है, चार आता है ना। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे फोर का स्क्वायर, फिर प्लस, ये देखो इधर क्या है माइनस सिक्स, और माइनस माइनस क्या होता है बच्चों, प्लस होता है, इसका स्क्वायर हो जाएगा। फिर उसके बाद फोर का स्क्वायर करने पे क्या आता है, सिक्सटीन, तो यहाँ पे लिखेंगे हम sixteen plus minus six plus two, तो क्या आएगा माइनस फोर, है ना। तो यहाँ पे मैंने लिखा माइनस फोर और इसका स्क्वायर करेंगे तो हाँ सिक्सटीन आ जाएगा।
सोलह प्लस सोलह, बोलो जल्दी से, बत्तीस, है ना। अभी बत्तीस को हम लोग कैसे लिख सकते हैं बच्चों, सिक्सटीन इंटू टू करके लिख सकते हैं ना। यहाँ पे हम लिखते हैं सिक्सटीन इंटू टू। अभी सिक्सटीन को रूट के बाहर निकाल दो, फोर रूट टू आ जाएगा यहाँ पर, है ना। तो देख लीजिए बच्चों, हमने P Q, Q R, R S इन सभी के बीच का डिस्टेंस निकाल लिया है, बराबर। देखो पी क्यू कितना आया बच्चों, five root two. P Q कितना आया, फाइव रूट टू। फिर ये क्यू आर कितना आया, फोर रूट टू। फिर एस आर कितना आया, देखो फाइव रूट टू। और पी एस कितना आया, फोर रूट टू। तो इससे क्या साबित हुआ बताइए, इससे क्या प्रूफ होता है कि यस, ये जो चारों यहाँ पे वर्टाइस, ये मतलब पॉइंट्स दिए गए हैं, ये पैरेललोग्राम के क्या है, वर्टाइसेस हैं। कैसे पता चला? अरे देखो ना, पी क्यू और एस आर दोनों क्या आ गए, कॉन्ग्रुएंट आ गए ना। यहाँ पे हम लिखते हैं, देखो यहाँ पे हम लिखते हैं कि since P Q is congruent to S R, है ना। देखो पी क्यू कितना है, five root two, S R कितना है बच्चों, फाइव रूट टू, ठीक है, एस आर बोलो या फिर आर एस बोलो। और फिर यहाँ पे लिखते हैं एंड, और कौन से दोनों साइड्स इक्वल है, तो पी एस और क्यू आर। देखो पी एस कितना है, फोर रूट टू, और क्यू आर कितना है, फोर रूट टू, यानी यहाँ पे हम लिखते हैं and P S is congruent to, P S congruent है क्यू आर के। तो इससे क्या प्रूफ हुआ कि the given points are vertices of parallelogram. यहाँ पे लिख-, यहाँ पे हम लिख देते हैं therefore the given points are vertices of parallelogram. समझा? यस। तो आप लोग देख सकते हो Question number 5 यहाँ पे कंप्लीट होता है। और ये फिगर आपको बनाना नहीं है, अगर आप बनाना चाहो तो रफ में बना करके इसको समझ सकते हो, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए तो मैं इसको मिटाना चाहूँगी। Question number 6 में हमको क्या करना है बच्चों, तो हमको यहाँ पे प्रूफ करना है कि ये जो चारों पॉइंट्स है ना, ये क्या है, वर्टाइसेस ऑफ अ रोम्बस, ठीक है। अब देखो बच्चों, रोम्बस की प्रॉपर्टी क्या होती है, रोम्बस की प्रॉपर्टी क्या होती है, रोम्बस के चारों साइड्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। वैसे स्क्वायर में भी चारों साइड्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं ना, लेकिन दोनों में एक डिफरेंस होता है। ध्यान से सुनना मेरी बातों को। जो आपका स्क्वायर होता है ना बच्चों, इसके जो डायगनल्स होते हैं ना, वो भी क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, यानी चारों साइड्स भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं। ध्यान से देखो, चारों साइड्स भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं और दोनों डायगनल्स भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं। किसकी मैं बात कर रही, स्क्वायर की बात कर रही हूँ। लेकिन रोम्बस में क्या होता है, रोम्बस में क्या होता है कि चारों साइड्स तो कॉन्ग्रुएंट होते हैं, लेकिन उनके जो डायगनल्स हैं ना बच्चों, वो कॉन्ग्रुएंट नहीं होते हैं। समझ में आ रहा है, डायगनल आपस में कॉन्ग्रुएंट नहीं होते हैं रोम्बस में। तो अगर स्क्वायर वाला आता है, सुनो, मतलब यहाँ पे देखो एग्जाम में इधर स्क्वायर भी लिख करके आ सकता है, तो आपको दोनों के लिए प्रिपेयर रहना चाहिए, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो अगर स्क्वायर आया तो आप लोग क्या चेक करोगे, चारों साइड्स कॉन्ग्रुएंट, इसके अलावा दोनों जो डायगोनल्स है वो भी कॉन्ग्रुएंट। लेकिन अगर रोम्बस वाला क्वेश्चन आया इस प्रकार से तो आप क्या चेक करोगे, चारों साइड्स कॉन्ग्रुएंट होने चाहिए और जो उनके डायगोनल्स है ना बच्चों वो क्या होने चाहिए, अलग अलग होने चाहिए, ठीक है। मतलब दोनों का लेंथ सेम नहीं हो सकता, ओके। तो चलो अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए। तो क्या करेंगे हम, चारों साइड्स का ये डिस्टेंस निकालेंगे, मतलब उनका लेंथ निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक रोम्बस बना ही देते हैं आपकी सुविधा के लिए, ठीक है। ये समझ लीजिए आपका रोम्बस है, नाम लिख दिया जाए ए बी सी डी। चलो अभी ये जो पॉइंट्स दिए गए उनको हम लोग फटाफट से लिख लेते हैं। द गिवन पॉइंट्स आर, कौन कौन से पॉइंट्स हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल ए है, इसके coordinate minus four minus seven, B minus one two, फिर सी एट कॉमा फाइव, और लास्ट में क्या है बच्चों डी, जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं फाइव कॉमा माइनस फोर, बराबर। अब क्या करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना है। First of all A B के बीच का हम लोग डिस्टेंस निकालेंगे, यहाँ पे लिखते हैं ए बी, ठीक है। अब बताओ आपको फॉर्मूला लिखने की ज़रूरत है क्या, नहीं, डायरेक्टली कर दो, ओके। अभी इतने में कितना फॉर्मूला आप लिखते जाओगे, कितना बड़ा हो जाएगा, इसीलिए डायरेक्टली करना है। तो देखो बच्चों ये आपका एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू, तो बोलो यहाँ पे सबसे पहले क्या आएगा, यस क्या आएगा, एक्स टू आएगा। तो एक्स टू क्या है माइनस वन, फिर एक्स वन क्या है माइनस फोर, है ना, फिर इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस। अब यहाँ पे क्या आएगा Y two minus Y one, तो वाई टू यहाँ पे क्या है बच्चों टू है ना, और वाई वन क्या है माइनस सेवन, यहाँ पे लिख दिया माइनस सेवन और फिर इसका स्क्वायर कर दिया। अब उसके बाद क्या होगा, तो देखो यहाँ पे देखो माइनस माइनस मिला करके प्लस फोर हो जाएगा, यहाँ पे लिख देंगे प्लस फोर और फिर इसका स्क्वायर, यहाँ पर देखो two minus minus plus seven और फिर इसका स्क्वायर कर देंगे। अब क्या होगा, ध्यान से देखते जाओ, देखो फोर माइनस वन करेंगे तो थ्री, मैं डायरेक्टली थोड़ा जा रही हूँ, देखो फोर माइनस वन करेंगे तो थ्री और थ्री का स्क्वायर कर देंगे तो नाइन, यहाँ पे हम लिख देते हैं डायरेक्टली नाइन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा बच्चों, सात दो कितना होता है नौ, नौ का स्क्वायर करो एटी वन, तो यहाँ पे आ गया एटी वन, बराबर। अब क्या होगा, रुको बताती हूँ, इन दोनों को प्लस करेंगे तो नब्बे आ जाएगा। अब नब्बे को रूट के बाहर निकालो तो नब्बे को हम कैसे लिख सकते हैं, हाँ ऐसे लिख सकते हैं ना, देखो ये तो बहुत ही सिंपल है, नाइन्टी को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। नाइन इंटू टेन है ना? और नाइन को रूट के बाहर निकाल दीजिए, क्या आएगा? थ्री। तो यहाँ पर फाइनली हमको डिस्टेंस कितना मिला बच्चों? थ्री और रूट के अंदर टेन। तो ए बी के बीच का डिस्टेंस कितना आया बच्चों? थ्री रूट टेन, ठीक है? अब हम क्या करेंगे? तो बी सी के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं बी सी। अब कौन से दो पॉइंट्स को देखना है? बी और सी को देखिएगा, इन दोनों को। तो यहाँ पे देखो बच्चों, आपका जो एक्स टू है वो क्या हो जाएगा? एट, और एक्स वन क्या होगा? माइनस वन, और फिर इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस। यहाँ पर एक, ये जो आपका वाई टू है, वाई टू क्या हो जाएगा बच्चों? फाइव माइनस वाई वन क्या हो जाएगा? टू, और फिर इसका स्क्वायर कर दिया। उसके बाद ये देखो एट माइनस माइनस मिला करके प्लस वन, इसका स्क्वायर कर देंगे प्लस पाँच में से दो गया तो आ, कितना आता है? तीन। यहाँ पे आ जाएगा थ्री का स्क्वायर, ठीक है ना। एट प्लस वन कितना होता है? नाइन। नाइन का स्क्वायर कर दो, एटी वन आ जाएगा। और यहाँ पर थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा बच्चों? नाइन्टी। और नाइन्टी को जब हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा फाइनली आंसर? देखो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं नाइन इंटू टेन, यानी यहाँ पे आ जाएगा थ्री और रूट के अंदर टेन, ठीक है। तो देखो बी सी के बीच का डिस्टेंस कितना आया? थ्री रूट टेन। तो हमने ए बी निकाला, बी सी निकाला, अब डी सी की बारी है, है ना, सी डी, सी डी के बीच का डिस्टेंस निकालते हैं। अब कौन से दो पॉइंट्स को देखना है? यस, सी और डी को देखना। तो यहाँ पे देखो बच्चों, ये आपका एक्स टू हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव माइनस एट, है ना, ये एक्स वन है, इसका स्क्वायर प्लस फिर क्या आएगा? तो वाई टू, वाई टू बोलो यहाँ पे क्या है? माइनस फोर, और वाई वन क्या है बच्चों? फाइव, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे देखो फाइव माइनस एट करेंगे तो क्या आएगा बच्चों? माइनस थ्री आएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस, ये देखो माइनस फोर माइनस फाइव क्या आएगा? माइनस नाइन, है ना, माइनस नाइन का स्क्वायर। अब यहाँ पे देखो माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो प्लस नाइन, और नाइन का स्क्वायर करेंगे तो एटी वन, और इन दोनों को प्लस किया तो नाइन्टी, और फिर जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो वही आएगा, है ना, नाइन इंटू टेन। चलो बाहर आ जाओ तुम, तो थ्री रूट के अंदर टेन, समझा? यस, तो हमने ये भी कर लिया। देखो हमने ये सी डी के बीच का भी डिस्टेंस बता दिया, अब हमको ए डी के बीच का डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं ए डी, तो अब क्या आएगा? देखो अब किसे किसे देखना है, इसको और इसको देखना है। तो आ, क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? आपका एक्स टू क्या हो जाएगा बच्चों? फाइव माइनस एक्स वन क्या होगा? माइनस फोर। समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? देखो यहाँ पे जो लिखा रहेगा ना उन्हीं दोनों पॉइंट्स को लेना, बाकी और किसी को मत लेना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखा है? ए और डी, तो इन दोनों को, इन दोनों को ढक दो, बस इन दोनों को देखो तभी समझेगा, ठीक है। प्लस फिर यहाँ पे देखो वाई टू क्या है बच्चों? माइनस फोर, और वाई वन क्या है? माइनस सेवन, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस सेवन, फिर इधर स्क्वायर। अब क्या होगा देखो यहाँ पे प्लस आ जाएगा, Five minus minus plus, minus minus plus होता है ना, फिर इसका स्क्वायर कर दिया, प्लस यहाँ पे minus four minus minus plus seven और इसका स्क्वायर, ठीक है। अब देखो पाँच चार कितना होता है, नौ, नौ का स्क्वायर करेंगे तो एटी वन, प्लस यहाँ पे माइनस चार प्लस सात कितना आएगा, तीन आएगा ना, सात में से चार जाएगा तो तीन आएगा। अब तीन का स्क्वायर कर दो तो कितना आता है, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन, यहाँ पे लिख दिया नाइन। फिर इन दोनों को प्लस कर देते हैं, एटी वन और नाइन कितना आएगा बच्चों, नाइन्टी, और नाइन्टी को रूट के बाहर निकालेंगे तो मतलब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो नाइन इंटू टेन यानी कि थ्री रूट टेन, ठीक है। यहाँ पे हमने चारों जो साइड्स थे ना बच्चों, इन सभी का डिस्टेंस निकाल लिया है। और देखो बच्चों हर एक का डिस्टेंस क्या आया है, सेम आया है, सबके सब कॉन्ग्रुएंट है, यानी A B B C D C A D, ठीक है, ये सभी कॉन्ग्रुएंट है। अब देखो हमें ना एक और चीज़ यहाँ पे देखना पड़ेगा कि इसके जो डायगोनल्स है ना ये कहीं कॉन्ग्रुएंट तो नहीं है, क्योंकि अगर ये कॉन्ग्रुएंट हुए तब तो ये क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर हो जाएगा, है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अभी ये जो डायगोनल्स है ना बच्चों, इन दोनों के बीच का भी हम लोग डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है। और याद रखना डायगोनल्स अलग अलग आने चाहिए, अगर आया तभी वो रोम्बस कहलाएगा, नहीं तो फिर नहीं कहलाएगा, ठीक है। तो देखो ये बात से हमको क्या पता चला कि ऑल साइड्स आर इक्वल. यहाँ पे हम लिखते हैं therefore all sides are equal, ठीक है। अब बारी है किसकी, डायगोनल की। तो यहाँ पे देखो बच्चों पहला डायगोनल आपका क्या हो जाएगा, ए सी। चलो अभी ए सी के बीच का हम लोग डिस्टेंस निकालते हैं। तो यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट्स मैंने लिखे हैं, ए और सी। तो आप कौन कौन से पॉइंट्स को देखोगे, इसको और इसको देखना, ए और सी को, बाकी और कुछ भी नहीं देखना, ठीक है। तो ये जो आपका ए है ना बच्चों, ए के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, X one and Y one, और सी के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, एक्स टू और वाई टू, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पे लिखते हैं, एक्स टू क्या है बच्चों, एट, तो मैंने इधर लिखा एट माइनस एक्स वन क्या है, माइनस फोर, यहाँ पे लिख दिया माइनस फोर, फिर इसका स्क्वायर कर दिया, उसके बाद प्लस का साइन, फिर इधर देखो वाई टू क्या है, फाइव, तो यहाँ पे मैंने लिखा फाइव माइनस वाई वन क्या है, माइनस सेवन, और इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे एट प्लस फोर का स्क्वायर प्लस यहाँ पर, अ, five minus minus plus seven का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा देखो आठ चार कितना होता है, बारह, कितना होता है, बारह, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा ट्वेल्व का स्क्वायर, दिख रहा है ना ट्वेल्व जैसा, फिर सात और पाँच कितना होता है? बारह। तो यहाँ पे अगेन ट्वेल्व का स्क्वायर। अब ट्वेल्व का square one forty four plus one forty four, दोनों को प्लस कर दीजिए जल्दी से। तो चार चार कितना होता है बच्चों? आठ होता है ना, आठ चार चार आठ दो, टू हंड्रेड एंड एटी एट। अब इसको कैसे कर सकते हैं? हाँ सिंपल है, देखो ये जो टू हंड्रेड एटी एट है ना बच्चों, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं? रुको तो मैं थोड़ा इसको मिटा करके ना मिटाऊं, या फिर वहाँ तक आपको दिखेगा नहीं तो मुझे मिटाना ही पड़ेगा, रुको। या फिर एक काम करते हैं, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, फिर ये ट्वेल्व का स्क्वायर one forty four, one forty four plus one forty four किया तो कितना आया? टू हंड्रेड एंड एटी एट। ठीक है, मैं थोड़ा डायरेक्टली कर रही हूँ। फिर उसके बाद ये जो वन फोर्टी फोर है ना बच्चों, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं? ऐसे लिख सकते हैं ना, वन फोर्टी फोर इंटू टू, क्योंकि वन फोर्टी फोर टू सा क्या होगा? टू हंड्रेड एटी एट। अब वन फोर्टी फोर को रूट के बाहर निकाल दो, बोलो क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे बच्चों? ट्वेल्व, और रूट के अंदर क्या आ जाएगा? टू। समझा आपको? तो देखो हमने ये जो आपका पहला वाला डायगोनल था इसके बीच का मतलब ये, इसका लेंथ मैंने बता दिया। अब क्या करेंगे, बी डी का लेंथ फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं बी से डी। चलो अब कौन से दो पॉइंट्स को देखना है आपको पता चला ही होगा, देखो इसको और इसको। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका एक्स टू है, तो हम लिखते हैं फाइव माइनस एक्स वन क्या है बच्चों, ये देखो माइनस वन, इसका स्क्वायर प्लस उसके बाद यहाँ पे देखो क्या है माइनस फोर, यहाँ पे लिख देंगे हम लोग माइनस फोर, और वाई वन क्या है टू, तो यहाँ पे लिख दिया टू और इसका स्क्वायर। फिर यहाँ पे माइनस माइनस प्लस, तो ऐसे हो जाएगा फाइव प्लस वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे माइनस फोर और माइनस टू आ जाएगा माइनस सिक्स का स्क्वायर। अब उसके बाद ये देखो पाँच और एक कितना होता है छः, छः का स्क्वायर कर दोगे तो कितना आएगा थर्टी सिक्स, यहाँ पे लिख दिया मैंने थर्टी सिक्स, माइनस सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो थर्टी सिक्स, इन दोनों को प्लस कर दो, thirty six plus thirty six कितना आएगा छः छः बारह का दो, तीन तीन चार और तीन तीन छः एक सात, सेवेंटी टू। अब देखो सेवेंटी टू को हम लोग कैसे लिख सकते हैं बच्चों, थर्टी सिक्स इंटू टू करके लिख सकते हैं ना, यहाँ पे लिख दिया थर्टी सिक्स इंटू टू। अब थर्टी सिक्स को रूट के बाहर निकालो, सिक्स आएगा और रूट के अंदर टू। ठीक है, तो यहाँ पे देखो बच्चों इससे हमको क्या समझ में आया कि ये जो फिगर है, ये जो क्वाड्रिलेटरल है, यहाँ पर जो इसके डायगोनल्स है ना वो कॉन्ग्रुएंट नहीं है, क्योंकि देखो पहला वाला डायगोनल कितना आया बच्चों ट्वेल्व रूट टू और दूसरा वाला डायगोनल कितना आया सिक्स रूट टू, है ना। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि therefore diagonals are not equal, है ना, diagonals are not equal, diagonal जो है वो इक्वल नहीं है। यानी इससे क्या प्रूफ होता है कि ये जो चारों पॉइंट्स दिए गए हैं ये क्या है, vertices of a rhombus. Last में आंसर लिख दो कि therefore the given points are Vertices of a rhombus. समझा आपको? यहाँ पे लिख दो हेंस प्रूव्ड, है ना, प्रूव कर दिया हमने, खुश हो जाओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। चलो बच्चों अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको x का वैल्यू निकालना है अगर distance between point L and M is ten, यानी कि देखो L और M के बीच का डिस्टेंस अगर टेन है तो फिर आपको x का वैल्यू बताना है। तो ये तो बहुत ही सिंपल है। हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे एल एम का डिस्टेंस निकालेंगे बाय डिस्टेंस फॉर्मूला, बराबर, और यहाँ पे तो टेन रहेगा ही, है ना। और फिर जब हम उस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे फिर हमको x का वैल्यू बहुत ही आसान तरीके से मिल जाएगा। तो चलिए फिर इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखो बच्चों L के कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स कॉमा सेवन और यहाँ पे M के कोऑर्डिनेट्स हैं वन कॉमा फिफ्टीन, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखो L और M के बीच का डिस्टेंस कितना दिया है बच्चों, टेन दिया गया है, है ना। ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, यहाँ पे लिख दीजिए गिवन, बराबर। अब क्या करोगे, तो आप डिस्टेंस निकालो ना। चलो यहाँ पे हम लिखते हैं बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है आपको पता ही है। यहाँ पे हम लिखेंगे L M which is equal to, चलो डिस्टेंस फॉर्मूला एक बार लिखते हैं, बोलो क्या था formula, X two minus X one का स्क्वायर प्लस फिर क्या आता है Y two minus Y one का स्क्वायर, बराबर। अब देखो बच्चों एल एम का वैल्यू ये देखो इधर से ले लो टेन, और यहाँ पे अभी आपको वैल्यू पुट करते जाना है। तो एक्स टू का वैल्यू क्या है बच्चों, कैसे पता लगेगा, देखो ये दोनों पॉइंट्स है ना, इसमें ये आपका X one Y one, X two Y two, तो एक्स टू का वैल्यू क्या है वन, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे वन माइनस, फिर जो आपका एक्स वन है वो क्या है बच्चों, एक्स है, तो यहाँ पे लिख दिया एक्स और फिर इसका स्क्वायर कर देंगे। उसके बाद वाई टू का वैल्यू देखो क्या हो जाएगा फिफ्टीन, सही है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे plus fifteen minus Y one कितना है बच्चों सेवन, तो यहाँ पे लिख दिया सेवन का स्क्वायर, बराबर। अब क्या होगा देखो ten which is equal to one minus X का स्क्वायर, एक second, one minus X the whole square है ना, ये पूरा स्क्वायर है ना। फिर पंद्रह में से सात जाएगा तो कितना आएगा, तो पंद्रह में से सात जाएगा तो छः आएगा शायद से, है ना। एक सेकेंड, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, अरे आठ आएगा, मैं कहाँ से छः बोल रही थी, क्या आएगा आठ, और फिर इसका स्क्वायर कर देंगे।
उसके बाद देखो one minus x the whole square, eight का स्क्वायर कर दो बच्चों कितना आ जाएगा, एट का स्क्वायर करने पे आएगा सिक्सटी फोर, ठीक है। अब हमें क्या करना चाहिए ना, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना बच्चों, ये जो रूट दिखाई दे रहा है ना, इसको हटाने की कोशिश करो। तो कैसे हटेगा, सिंपल सा तरीका है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स का स्क्वायर करना पड़ेगा ना। आपको पता है नियम होता है, मतलब रूल होता है कि अगर आप एक साइड का स्क्वायर कर रहे हो तो दूसरे का भी करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, हंड्रेड है ना, क्योंकि टेन का स्क्वायर क्या होता है, हंड्रेड होता है। और यहाँ पे अगर आप स्क्वायर करेंगे तो बोलिए क्या हो जाएगा, ये जो आपको रूट दिखाई दे रहा है ये यहाँ से हट जाएगा, तो क्या बचेगा यहाँ पे, one minus x the whole square plus sixty four, ठीक है। अब हम क्या करेंगे ना, ये जो सिक्सटी फोर दिखाई दे रहा है इसको इधर ले लेते हैं और यहाँ पर हम लोग फॉर्मूला यूज़ करते हैं, कौन सा, या फिर एक काम करते हैं इसको भी इधर ही ले लेते हैं, इन सभी को इधर ले लेते हैं, ठीक है। सुनो यहाँ पे क्या हो जाएगा हंड्रेड, या फिर इसको इधर ही सिंप्लीफाई करते हैं, रुको सुनो सुनो ध्यान से। यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला यूज़ करते हैं A minus B the whole square का, ये आपका ए है ये आपका बी है, तो क्या आएगा बच्चों, वन का square plus two A B, तो टू ए मतलब वन और बी यानी क्या एक्स, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा बच्चों टू एक्स आ जाएगा। उसके बाद फिर क्या आता है, माइनस है ना, तो इधर माइनस का साइन आएगा, ठीक है, याद रखना, कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। फिर इधर क्या आएगा बच्चों, एक्स का स्क्वायर, फिर उसके बाद इधर क्या है सिक्सटी फोर, तो यहाँ पे लिख दिया मैंने प्लस सिक्सटी फोर, ठीक है। अब हम सिंपल सी बात है क्या करेंगे पता है आपको, ये हंड्रेड को भी उधर ही ले लेते हैं, तो इधर क्या बचेगा जीरो, वन का स्क्वायर वन, यहाँ पे minus two x plus x square, चलो हंड्रेड उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, है ना। अब इसको थोड़ा सीधा करके लिखेंगे, यानी ये सारे टर्म्स को इस साइड, जीरो को उधर लिखेंगे। और क्या होगा बच्चों, यहाँ पर देखो एक्स स्क्वायर को पहले लिखना, फिर उसके बाद माइनस टू एक्स लिखना, सिक्सटी फोर माइनस हंड्रेड करोगे तो, या फिर एक काम करो सुनो, वन प्लस सिक्सटी फोर बोलो कितना आएगा, one plus sixty four sixty five, ठीक है। और हंड्रेड में से सिक्सटी फाइव को माइनस करोगे तो कितना आएगा, हंड्रेड माइनस सिक्सटी फाइव, देखो हंड्रेड माइनस सिक्सटी फाइव, समझ में आ रहा है कि नहीं। देखो ये भी प्लस में ये भी प्लस में, तो इन दोनों को प्लस कर दिया तो क्या आएगा, देखो पूरा ही करके बता देती हूँ। यहाँ पे सिक्सटी फाइव आ जाएगा, sixty, sixty five minus hundred, तो अभी माइनस करेंगे पाँच और यहाँ पे तीन, कितना आया बच्चों पैंतीस। यहाँ पे आ जाएगा x square minus two x plus, plus की माइनस, माइनस आएगा ना क्योंकि ग्रेटर नंबर के आगे माइनस का साइन है, देख लो ग्रेटर कौन है, एक्स है ना, ये हंड्रेड है ना, वो किसमें है माइनस में, इसीलिए यहाँ पे क्या आएगा बच्चों minus thirty five which is equal to zero, ठीक है। समझ में बात आई आपको। अब हम क्या करेंगे तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अब कैसे किया जाए तो ये आपका क्या है बच्चों, यहाँ पे हम लोग कौन सा तो मेथड यूज़ कर सकते हैं ना, याद है आपको हम लोग क्लास टेंथ में किया करते थे। अच्छा टेंथ में ही तो है, अरे वो फैक्टराइजेशन मेथड, यस याद आया तो सही। अभी तो आपने किया था अलजेब्रा में chapter number two quadratic equation है ना। तो इधर क्या है बच्चों, माइनस थर्टी फाइव। तो बताइए ऐसे दो नंबर्स जब भी हम मल्टीप्लाई करें तो माइनस थर्टी फाइव आए और प्लस या माइनस करने पे माइनस टू आना चाहिए। सोचो जल्दी से, तो सात और पाँच हम ले सकते हैं ना। देखो सेवन और फाइव, सेवन फाइव से क्या होता है थर्टी फाइव, हमें माइनस टू चाहिए ना, तो बड़ा वाला जो नंबर है बच्चों उसको माइनस में रखते हैं, बाकी इसको प्लस में रखते हैं, है ना। तो क्या हो जाएगा देखो x square minus seven x plus five x minus thirty five which is equal to zero. अब देखो इसमें से बताओ क्या हम लोग कॉमन ले सकते हैं, एक्स को कॉमन ले लेते हैं, ब्रैकेट के अंदर आएगा एक्स माइनस सेवन, यहाँ से हम लोग प्लस फाइव को कॉमन ले लेते हैं, ब्रैकेट के अंदर आएगा x minus seven which is equal to zero. देखो x minus seven x minus seven, तो इसको एक ही बार लिखना, फिर ये एक्स प्लस फाइव को एक ब्रैकेट में लिख देंगे। अब क्या होगा x minus seven which is equal to zero. आपको तो पता ही है कैसे लिखा जाता है, सब जानते हो, सब कुछ पहले से आपको पता है। देखो यहाँ पे लिखेंगे x minus seven which is equal to zero और x plus five which is equal to zero. अब क्या होगा, माइनस सेवन उधर चला जा, तो जब ये उधर जाएगा तो प्लस सेवन, और यहाँ पे चलो फाइव तुम उधर जाओ तो क्या हो जाएगा माइनस फाइव, यानी x के ना बच्चों हमको दो वैल्यूज मिले हैं। देखो यहाँ पे लिखते हैं therefore x which is equal to seven and minus five, मतलब x का वैल्यू जो है ना बच्चों वो सेवन भी हो सकता है as well as minus five भी हो सकता है, ठीक है। यानी x के दो वैल्यूज आएंगे सेवन एंड माइनस फाइव। हमसे यही पूछा गया था ना, बता दिया हमने, देख लो, ठीक है। तो दोनों भी करेक्ट है, आप ये मत सोचो कि ये माइनस में है तो नहीं होगा, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, आप ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, दोनों भी राइट है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद है last question, question number eight. तो चलिए आप इसको देखिए, फिर हम देखते हैं बचा हुआ अंतिम सवाल। तो यहाँ पर सब लोग देखिएगा बच्चों, ये है आपका लास्ट क्वेश्चन। तो इसमें हमको क्या करना है, इसमें हमको ना शो करना है, क्या बताना है कि ये जो पॉइंट्स है ना ये क्या है, vertices of an equilateral triangle, यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के ये तीनों पॉइंट्स क्या है, वर्टाइसेस, ऐसा हमको प्रूफ करना है, ठीक है। अब कैसे होगा, देखो सबसे पहली बात इक्विलेटरल ट्रायंगल का मतलब क्या होता है, जिसके तीनों साइड्स क्या हो बच्चों, कॉन्ग्रुएंट हो। जैसे देखो ये है आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल, ओके, समझ लो यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी और यहाँ पे सी, बराबर। तो इस ट्रायंगल को मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल कब बोलूँगी, जब इसके तीनों साइड्स क्या होंगे बच्चों, आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ए बी निकालेंगे, ए सी निकालेंगे, बी सी निकालेंगे। अगर ये तीनों क्या आए, कॉन्ग्रुएंट आए, तब हम लोग मतलब जो हमको प्रूव करना है वो तो हो ही जाएगा, है ना। तो चलिए लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे द गिवन पॉइंट्स आर.
The given points are, कौन कौन से पॉइंट्स हैं बच्चों? देखो एक तो पॉइंट ए है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं वन कॉमा टू, फिर दूसरा आपका पॉइंट बी है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं one comma six and C है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं one plus two root three और यहाँ पर फोर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे तो डिस्टेंस फॉर्मूला का यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम लिखते हैं बाय डिस्टेंस फॉर्मूला। चलो डिस्टेंस फॉर्मूला तो आप लोग को पता ही है, डायरेक्टली करते हैं। ए बी के बीच का डिस्टेंस हम फाइंड आउट करते हैं। तो अभी इन दोनों पॉइंट्स को आप लोग देखिएगा। देखो ये आपका होगा एक्स वन वाई वन, ये क्या होगा एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे एक्स टू, एक्स टू बोलो क्या है वन और एक्स वन क्या है बच्चों वन, तो वन माइनस वन का स्क्वायर फिर प्लस, फिर देखो यहाँ पे वाई टू तो सिक्स माइनस टू का स्क्वायर बराबर। चलो अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। तो वन माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों ज़ीरो, जी हाँ, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं ज़ीरो, फिर प्लस सिक्स माइनस टू करेंगे तो फोर, है ना, इधर आ जाएगा फोर का स्क्वायर। चलो अब इसको मिटा देती हूँ। ज़ीरो का स्क्वायर तो ज़ीरो ही होता है और फोर का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा बच्चों सिक्सटीन, और सिक्सटीन को रूट के बाहर निकालो तो क्या मिला हमको फोर मिला, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग बी सी निकालेंगे। देखो ए बी के बीच का डिस्टेंस हमने बता दिया, अभी बी सी के बीच का डिस्टेंस बताएंगे। तो अगेन इन दोनों पॉइंट्स को आप लोग देखिएगा, यहाँ पे आपका एक्स टू क्या होगा ध्यान से समझना, ये आपका एक्स टू है, ये आपका वाई टू है, ठीक है, ये पूरा एक है, समझ रहे हो, ये पूरा एक है। तो क्या करेंगे हम, इसमें से इसको माइनस करेंगे ना। देखो यहाँ पे हम लिखते हैं one plus two root three minus x one क्या होगा, यस माइनस ये वन हो जाएगा, फिर इसका स्क्वायर कर दिया प्लस, उसके बाद वाई टू यहाँ पे क्या होगा बच्चों फोर, और वाई वन क्या होगा सिक्स, तो फोर माइनस सिक्स का square which is equal to, अब यहाँ पे क्या होगा देखो प्लस वन माइनस वन, इन दोनों को हम लोग कर देते हैं कैंसिल, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या बचे, आ, क्या बचेगा तो टू रूट थ्री और इसका स्क्वायर कर दिया, फोर माइनस सिक्स करेंगे तो क्या आता है माइनस टू आता है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे माइनस टू का स्क्वायर बराबर। अब ध्यान से देखते जाइएगा, ये जो स्क्वायर है ये दोनों के पास आ जाएगा, तो टू का स्क्वायर करने पे क्या आता है फोर, और यहाँ पे क्या होगा देखो स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, पता ना। देखो बच-, कई बच्चों को ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, ठीक है, मैं आपको बताती हूँ, देखो थोड़ा आप लोगों को समझा देती हूँ, क्योंकि कई बार मेरे पास ना ये डाउट आया, मैं ऐसे डायरेक्टली कर देती हूँ, फिर बाद में पता चलता है कि आप लोग को समझा ही नहीं। देखो यहाँ पे है टू रूट थ्री और इसका स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो स्क्वायर है ना ये दोनों के पास जाएगा, यानी टू के पास भी जाएगा और रूट थ्री के पास भी जाएगा। अब टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा और स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, मतलब क्या आया थ्री, समझ रहे हो। तो यहाँ पे लिख दिया four into three plus minus two का स्क्वायर कर देंगे तो फोर। अब फोर थ्री से क्या होता है बच्चों, ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व प्लस फोर कितना आएगा, सोलह, है ना, ट्वेल्व प्लस फोर सोलह। अब सोलह को रूट के बाहर निकाल दो बच्चों तो क्या आएगा, फोर आएगा। तो यहाँ पे हमने लिख दिया जी फोर, ठीक है, यस। तो ये लीजिए लिख दिया फोर। तो हमने यहाँ पे बीसी के भी बीच का डिस्टेंस निकाल लिया। अभी हम लोग ए सी फाइंड आउट करेंगे। क्या निकालेंगे बच्चों, जी हाँ ए सी। तो चलो फिर देरी किस बात की, अब ए सी कैसे मिलेगा, वो भी मिल जाएगा। देखो अभी इन दोनों पॉइंट्स को देखना, ठीक है, ये आपका एक्स टू है, ये आपका एक्स वन है, तो एक्स टू में से एक्स वन को माइनस कर देंगे, यानी कि one plus two root three minus one और फिर इसका स्क्वायर प्लस वाई टू बोलो फोर और वाई, वाई वन क्या है बच्चों टू, इसका स्क्वायर कर दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, plus one minus one cancel, है ना, जैसे पहले वाला किया था वैसे ही करना है। फिर यहाँ पे इसका स्क्वायर प्लस चार में से दो जाएगा तो दो, यहाँ पे आ जाएगा टू का स्क्वायर, ठीक है। फिर क्या आएगा बच्चों, वही टू का स्क्वायर फोर और टू से, अ, मतलब स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, यानी यहाँ पे आ जाएगा थ्री प्लस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर, बराबर। तो यहाँ पे क्या आएगा, फोर थ्री ज़ा twelve, twelve plus four sixteen, sixteen को रूट के बाहर निकाल दो तो क्या आ जाएगा बच्चों फोर। तो आप लोग देख सकते हो ये जो तीनों साइड्स है ना बच्चों, तीनों का लेंथ क्या है, सेम है ना। देखो इसका भी डिस्टेंस कितना आया फोर, इसका भी फोर, इसका भी फोर। तो इससे क्या समझ में आया कि ये जो वर्टाइसेस दिए गए हैं ये क्या है बच्चों, अ, ये क्या है, vertices of an equilateral triangle. Okay, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि since A B which is equal to B C which is equal to A C, ठीक है, ये तीनों साइड्स क्या है बच्चों, कॉन्ग्रुएंट है। So therefore, so therefore the given points are, points are vertices of an equilateral triangle. बस इतना ही लिखना है, लिख दो यहाँ पे इक्विलेटरल ट्रायंगल। ओके, समझ में आ गया बच्चों आप लोगों को अच्छे से, देख सकते हो है ना। ये वाला क्वेश्चन भी हमने कंप्लीट कर लिया। इसी के साथ ही ये जो आपका प्रैक्टिस सेट 5.1 है ये होता है कंप्लीट, ठीक है। तो आप लोग बस पढ़ाई करते रहो, कुछ भी डाउट रहता है तो आप मेरे से पूछ सकते हो। आप लोग हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले प्रैक्टिस सेट के साथ, ठीक है। चलो गुड बाय एवरीवन।